हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. इस वीडियो के अंदर हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, वो एडवर्टाइजिंग को लेकर ही है। जैसे कि आपने सुना होगा कि मछली को फंसाने के लिए हम उसके दाने के अंदर या जो हम उसको आटा फेंकते हैं उसके अंदर क्या फंसा देते हैं, कांटा फंसा देते हैं, ताकि जब वो मछली उसको उठाने के लिए आती है तो वो उसी जाल के अंदर फंस जाती है। मतलब मछली को दाना चुगने के लिए हम लालच देते हैं और उसी लालच में आकर वो जाल में फंस जाती है। इसी प्रकार कुछ Advertisement ऐसी होती हैं जो प्रलोभन दिए जाते हैं, आपको लालच दिया जाता है ताकि आप उस प्रोडक्ट को खरीद लो। तो इस प्रकार के एडवर्टाइजिंग को हम बोलते हैं bait advertising. Yes, bait advertising का मतलब होता है प्रलोभन देने वाले विज्ञापन। लालच देकर प्रोडक्ट खरीदने के लिए आपको अट्रैक्ट किया जाता है, आप प्रोडक्ट को खरीद लो। फॉर एग्जाम्पल होता क्या है, कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए, कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए, आकर्षित करने के लिए हम क्या करते हैं, गलत इंफॉर्मेशन एडवर्टाइजिंग के अंदर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल कंपनी ने Advertisement की कि हमारे कंपनी के प्रोडक्ट का प्राइस कम हो गया है या इस प्रोडक्ट का प्राइस कम है, तो हम क्या करेंगे, उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए उस कस्ट-, उस कंपनी के शोरूम पे जाएंगे। प्रोडक्ट को खरीदने का लालच तो हमारे अंदर आ गया, प्रलोभन सामने वाली कंपनी ने दे दिया, Advertisement देखी और हम फंस गए। हम क्या किया, हमने उस कंपनी के शोरूम पे गए। किस वजह से? क्योंकि उस कंपनी के प्रोडक्ट का प्राइस कम है। पर हुआ क्या, जैसे ही हम उस कस-, हम उस कंपनी के शोरूम पर जाते हैं, हमको प्रोडक्ट मिलता तो है कम प्राइस का, पर कम प्राइस के अंदर जो प्रोडक्ट हमको खरीदना था उसकी क्वालिटी बहुत घटिया होती है। यस, घटिया क्वालिटी का प्रोडक्ट कंपनी ने प्रेजेंट किया था जिसकी Advertisement उन्होंने दी। उन्होंने क्या बोला, हमारी कंपनी के प्रोडक्ट का प्राइस कम हो गया, पर जो प्रोडक्ट हम खरीदने के लिए गए प्राइस तो था उसका कम, पर उसकी क्वालिटी क्या थी, बहुत घटिया थी, लो क्वालिटी का था। अगर वही प्रोडक्ट अच्छी क्वालिटी वाला हमने खरीदना हो, वही प्रोडक्ट नॉर्मल क्वालिटी का या गुड क्वालिटी का खरीदना, तो वो मार्केट के प्राइस के अकॉर्डिंग ही था। तो कंपनी ने क्या किया, अपने प्रोडक्ट की सेल करने के लिए लो प्राइस का, प्राइस को कम करने का झांसा दिया और हम उस कंपनी के शोरूम तक पहुंच गए। अब भले ही हम वो घटिया क्वालिटी वाला प्रोडक्ट ना खरीद कर लाएं, पर कम से कम एक लो क्वालिटी, नॉर्मल क्वालिटी या गुड क्वालिटी वाला प्रोडक्ट तो हम डेफिनेटली वहां से खरीद कर आने ही वाले हैं। तो उन्होंने हमारा शोरूम तक पहुंचने का एक रास्ता फिक्स किया। कैसे फिक्स किया? एक गलत Advertisement को दिखाकर, प्रलोभन देने वाले एडवर्टाइजिंग की। हम भले ही उस प्रोडक्ट को, लो क्वालिटी वाले प्रोडक्ट को नहीं खरीदेंगे, पर उस प्रोडक्ट को तो खरीद कर लाएंगे ही जो नॉर्मल या गुड क्वालिटी का है, चाहे उसके लिए हमको अब ज्यादा पैसे ही देने पड़े।
ठीक है, तो इस प्रकार के एडवर्टाइजिंग को बोलते हैं हम Bait advertising. पर ये एडवर्टाइजिंग डेफिनेटली इमोरल होती है, अनैतिक होती है, गलत तरीका होता है। अगर कोई भी कंपनी इस प्रकार का तरीका अपनाती है डेफिनेटली वो रॉन्ग ही होता है।